हेलो एंड नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर योगेंद्र और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel doctor Yogendra Bola and health tips. दोस्तों, आज हम जिस इंपॉर्टेंट मेडिसिन के बारे में बात करने वाले हैं उस मेडिसिन का नाम है टैबलेट प्लेसिडा। दोस्तों, टैबलेट प्लेसिडा ये हमारे दिमाग पर, हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम पर काम करने वाली मेडिसिन है। ये हमारे दिमाग में जो उल्टे सीधे विचार आते हैं, लो फीलिंग होता है, डिप्रेशन, एंग्जाइटी, ऐसी बीमारियों में काम करती है। दोस्तों, आजकल के समय में हम देख रहे हैं कि डिप्रेशन, एंग्जाइटी, neurosis और कुछ बहुत सारे मानस रोग बढ़ रहे हैं, जैसे कि schizophrenia. इन बीमारियों में भी इस मेडिसिन का उपयोग होता है। दोस्तों, टैबलेट प्लेसिडा ये दवाई का नाम है, ब्रांड नेम है और इसके अंदर जो इम्पोर्टेंट मेडिसिन है, सॉल्ट्स है, वो है flupenthixol और दूसरा है melitracen. दोस्तों, ये कॉम्बिनेशन मेडिसिन है, इन दवाओं के कॉम्बिनेशन से बनती है टैबलेट प्लेसिडा। ये काम कैसे करती है दोस्तों? flupenthixol दोस्तों एक एंटीसाइकोटिक दवाई है, यानी कि हमारे ब्रेन के अंदर जो डोपामाइन नाम का केमिकल है उसको कंट्रोल में रखती है। उसको कंट्रोल में रखकर दिमाग के अंदर जो भी उल्टे सीधे विचार आते हैं, थॉट्स आते हैं, मूड्स हैं, उनको कंट्रोल करती है और फ़ायदा पहुंचाती है दिमाग संबंधी बीमारियों में। और जो दूसरी दवाई है दोस्तों वह है melitracen. Melitracen एक डिप्रेसेंट दवाई, एंटी डिप्रेसेंट दवाई है, ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट, यानी कि जो दिमाग के अंदर ऐसे केमिकल्स को, मैसेंजर्स को लेवल में मेंटेन रखती है जिससे पेशेंट को डिप्रेशन इस बीमारी में फ़ायदा होता है। तो इन शॉर्ट दोस्तों, ये कॉम्बिनेशन मेडिसिन है। दोस्तों, इसके जो प्रमुख यूजेस हैं, उपयोग हैं टैबलेट प्लेसिडा के, वो हैं डिप्रेशन, जैसे कि आजकल हम देखते हैं डिप्रेशन, लो फील करना, छोटी छोटी बात पर गुस्सा आना, नींद ज़्यादा आना, कम आना, बहुत सारे लक्षण डिप्रेशन आजकल आम बीमारी है, सभी को पता है डिप्रेशन के बारे में। दूसरा डिप्रेशन विद एंग्जाइटी, डिप्रेशन भी है और साथ में घबराहट भी होती है, घबराहट विद एंग्जाइटी, एंग्जाइटी होना, एजिटेशन होना, हाइपर एक्टिविटी होना, हाइपर एक्टिव होना, पेशेंट चिड़ चिड़ेल होना, चिड़चिड़ा सा होना, इस हिसाब से जो डिप्रेशन के लक्षण है, बीमारियां, उसमें फ़ायदा पहुंचाती है। दूसरी जो बीमारी है जिसके अंदर इसका उपयोग होता है वो है schizophrenia. schizophrenia में खासकर मेंटेनेंस थेरेपी फॉर schizophrenia, यानी कि schizophrenia जब जो मेन लक्षण होते हैं उसमें फ़ायदा नहीं पहुंचाती, बस schizophrenia का पेशेंट जब उसका इलाज चल रहा है और इलाज उसके जो लक्षण है वो कंट्रोल में है, सिजोफ्रेनिक पेशेंट को अभी हाइपर एक्टिविटी नहीं हो रही है, एजिटेशन नहीं है, कंट्रोल में है, उसके मूड बिहेवियर सब कंट्रोल में, तो maintenance therapy, long time maintenance therapy के लिए टैबलेट प्लेसिडा का उपयोग होता है।
और दूसरा मूड स्विंग्स, कई लोगों को मूड स्विंग्स होते हैं, कभी मूड अच्छा हो जाता है, कभी मूड फील लो करते हैं, कभी अच्छा लगता है, कभी बुरा लगता है, कभी डाउन रहता है, उसमें भी इस टैबलेट का काफ़ी उपयोग होता है, टैबलेट प्लेसिडा। दोस्तों टैबलेट प्लेसिडा के हमने आपको यूजेस बताए हैं और कैसे काम करता है वो बताएं। इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं दोस्तों? जैसे हर टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट्स हैं, इसके भी साइड इफ़ेक्ट्स हैं। जो प्रमुख साइड इफ़ेक्ट्स हैं वो हम आपको बताते हैं। डिजीनेस, स्लीपीनेस यानी एक्सेसिव नींद आना, चक्कर से महसूस करना, ये प्रमुख साइड इफ़ेक्ट है। दूसरा है ड्राई माउथ, मुंह बार बार सूखना, बार बार पानी पीने की इच्छा होना। दूसरा एक्सेसिव सलाइवेशन यानी कि मुंह में बलगम आना, बार बार थूक आना। नेक्स्ट है वेट गेन, आप ज़्यादा दिन ये दवाई लेंगे तो आपको वेट गेन हो जाता है, वज़न बढ़ जाता है आपका। फिर है यूरिनरी रिटेंशन, पेशाब रुक सकता है। और लास्ट एंड इंपॉर्टेंट है कॉन्स्टिपेशन, कब्ज़ होना। इसलिए जब भी आप ये टैबलेट लेंगे तो आपको इस टैबलेट के साथ में हेल्दी डाइट यानी खूब पानी पीना, ग्रीन वेजिटेबल्स खाना, हरी सब्जियां खाना, ये घूम और घूमना फिरना, एक्सरसाइज में करना, ये ज़रूरी है ताकि जो उसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं इनसे आप बच सकें। और कुछ जो नॉर्मल साइड इफ़ेक्ट्स हैं वो अपने आप अपने आप समय के साथ ठीक हो जाते हैं। दोस्तों क्या ये हैबिट फॉर्मिंग मेडिसिन है? नॉर्मली ये मेडिसिन अगर आप डॉक्टर्स की सलाह पर लें तो हैबिट फॉर्मिंग नहीं होती और कुछ समय के लिए आप ये दवाई आपको लगातार लेनी है। कुछ समय लेने से आपको फ़ायदा नहीं होगा, लगातार ये मेडिसिन आप टाइम टू टाइम लेंगे तो इस दवाई का फ़ायदा भी दिखेगा। दोस्तों एक इंपॉर्टेंट बात रख, याद रखना है कि ये प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन है और सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर्स के प्रिस्क्रिप्शन पर ही आपको ये मेडिसिन लेनी है, स्वयं सेल्फ मेडिकेट नहीं करना, इस बात का ध्यान रखेंगे। दोस्तों जो फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस है इस टैबलेट के बारे में, प्लेसिडा के बारे में, जैसे क्या ये अल्कोहल के साथ ले सक, लगते सकते हैं? नहीं दोस्तों, it is unsafe to take this tablet with alcohol. Alcohol के साथ बिल्कुल अनसेफ है। ड्राइविंग, ड्राइविंग करते समय और हैवी मशीनरी यूज़ करते समय भी दोस्तों अनसेफ है, क्योंकि ये टैबलेट लेते समय हो सकता है आपको ऑर्थोस्टैटिक हाइपोटेंशन हो, हो सकता है कई बार लो बीपी हो, डिजीनेस हो, नींद आ जाए अचानक से आपको, इसलिए ड्राइविंग के साथ ये टैबलेट अनसेफ है। और हैवी मशीनरी आप यूज़ करते हैं, काम करते हैं तो भी अनसेफ है, सावधानी से उपयोग करना ज़रूरी है। प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग की परिस्थिति है अगर, तो आप डॉक्टर्स की सलाह पर लेना है। Consult your doctor if you are pregnant और ब्रेस्ट फीडिंग। अगर आपको कोई लीवर संबंधी बीमारी है तो हो सकता है आपको डोज एडजस्ट करना पड़े या डॉक्टर्स आपको ये टैबलेट न दें। किडनी संबंधी, किडनी के ऊपर ये टैबलेट नॉर्मली सेफ है, इन बातों का भी आप ध्यान रखेंगे दोस्तों। तो दोस्तों आज हमने आपको टैबलेट प्लेसिडा यानी कि जो सॉल्ट है वो है flupenthixol प्लस melitracen, तो ये इंपॉर्टेंट मेडिसिन के बारे में आपको हमने आज बताया है। दोस्तों आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को आप लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम आपको ऐसे वीडियोस और ला के दे सकें।
दोस्तों, कोरोना का समय चल रहा है, आप सतर्क रहिए, यूज़ मास्क, हैंड सैनिटेशन ज़रूरी है और कीप अवॉइड क्राउडेड प्लेसेस, आप भीड़ भाड़ वाली जगहों से दूर रहिएगा। दोस्तों, मैं Dr Yogendra Bola आपसे आज्ञा लेता हूँ। मिलता हूँ मैं आपको एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, jaihind.